नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल The Autring में। मैं हूं निधि यादव और आज हम बात करेंगे Mehul Choksi के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं, Mehul Choksi को हमारे देश में भगौड़ा घोषित कर रखा है। Mehul Choksi देश से पीएनबी घोटाला करके भागा था। आज मैं आपको Mehul Choksi की वजह से विदेश में हो रही राजनीतिक हलचल के बारे में बताऊंगी। Mehul Choksi को लेकर Antigua और Barbuda में भी राजनीतिक हलचल शुरू हो चली है। नागरिकता योजना पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। पीएनबी घोटाले के आरोपी Mehul Choksi को लेकर अभी तक भारत में ही राजनीतिक बयानबाजी का दौर चल रहा था। अब उसे नागरिकता देने वाले Antigua की राजनीतिक पार्टियों में भी हलचल देखने लगी है। वहाँ की राजनीतिक पार्टियों को अब लगने लगा है कि उनके देश ने Mehul Choksi को नागरिकता देकर आफत मोल ले ली है। वहाँ के प्रमुख विपक्षी दल यूनाइटेड प्रोग्रेसिव पार्टी ने जिस निवेश कार्यक्रम के अंतर्गत Mehul Choksi को Antigua व Barbuda की नागरिकता प्रदान की गई है, उसी पर सवाल उठा दिया है। पार्टी की प्रवक्ता दामिनी ताबोर ने तो यहाँ तक कह दिया है कि निवेश कार्यक्रम के तहत नागरिकता देने की योजना एक घोटाले का रूप लेती जा रही है। इससे वैश्विक स्तर पर देश की छवि खराब हो गई है। तेरह हज़ार चार सौ करोड़ रुपए के पीएनबी घोटाले के आरोपी Mehul Choksi के देश से बाहर निकलने के मामले में सभी विपक्षी दलों ने केंद्र सरकार को घेरा था। विपक्षी दलों का आरोप था कि केंद्र सरकार की ढिलाई के बिना Mehul Choksi बाहर नहीं जा सकता था। इस मामले को लेकर विपक्ष ने सत्ता पक्ष पर तरह-तरह के आरोप लगाए थे। उस वक्त तक किसी को यह अंदाज़ा नहीं था कि Mehul Choksi के पास विदेशी नागरिकता है। अभी कुछ दिन पहले ही CBI, जो कि पीएनबी घोटाले की जांच कर रही है, को यह मालूम पड़ा कि Mehul Choksi के पास Antigua Barbuda की नागरिकता भी है। इसके बाद विदेश मंत्रालय हरकत में आया और इन दिनों देश से मेहुल के हवा, पानी और ज़मीन पर आने जाने की पाबंदी लगाने की मांग कर दी। मेहुल को भारत लाने की दिशा में यह पहला ठोस कदम माना जा रहा है। निवेश कार्यक्रम के तहत नागरिकता योजना पर रोक की मांग। संयुक्त प्रगतिशील पार्टी के प्रवक्ता दामिनी ताबोर का कहना है कि चौकसी के मामले की वजह से उनके देश की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचा है। हमारे द्वीप को लेकर तरह-तरह की बातें हो रही हैं। हमने सरकार से मांग की है कि निवेश कार्यक्रम के तहत नागरिकता देने की प्रक्रिया को रोक दिया जाए, इसका फॉरेंसिक ऑडिट कराया जाए। कोई भी व्यक्ति जो किसी धोखाधड़ी के मामले में शामिल है उसे यहाँ की नागरिकता ना मिले। चूँकि Mehul Choksi पर बड़े घोटाले का आरोप है और वह भारतीय जांच एजेंसियों द्वारा भगोड़ा घोषित किया गया है, ऐसे व्यक्ति को नागरिकता देने का मतलब है कि हम अपने देश की प्रतिष्ठा को स्वयं जोखिम में डाल रहे हैं। Antigua Barbuda के प्रधानमंत्री GastonBrowne का भी मानना है कि निवेश कार्यक्रम के लिए दिए जाने वाली नागरिकता पर गौर करना होगा। एक साक्षात्कार में उन्होंने कहा, हम इस मामले में भारत सरकार का पूर्ण सहयोग करेंगे। हालांकि उन्होंने यह साफ किया है कि मौजूदा हालात में वे चौकसी के मामले में सभी नियमों का पालन करते हुए ही आगे बढ़ेंगे। भारत सरकार ने अभी तक इस मामले में इंटरपोल के साथ कोई आधिकारिक आदान प्रदान नहीं किया है। ब्राउन का कहना है कि जिस समय चौकसी ने नागरिकता के लिए आवेदन किया था, उस वक्त वह किसी अपराध में शामिल नहीं था। हमारी सरकार को यह मालूम नहीं था कि चौकसी निवेश कार्यक्रम की आड़ में किसी अन्य मकसद से नागरिकता ले रहा है। Antigua के न्यायिक प्रशासन के अधिकारी चौकसी के आवेदन की जांच कर रहे हैं कि उसने कोई झूठी सूचना या जानकारी देकर तो नागरिकता हासिल नहीं की है।
अब वक्त ही बताएगा कि Mehul Choksi पर चल रही सुनवाई में उसे भारत भेजने का ऑर्डर मिलता है या Antigua की नागरिकता की वजह से वह बच जाएगा। भारत अपनी पूरी कोशिश कर रहा है कि वह Mehul Choksi को देश वापस ले आए। तो ये थी Mehul Choksi पर हो रही राजनीतिक हलचल मेरे शब्दों में। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहिए The Autring के साथ। धन्यवाद।